क्लास बारह biology से मोस्ट इम्पॉर्टेंट डायग्राम लेकर के आए हैं, जो बोर्ड परीक्षा में ज़रूर पूछा जाता है। तो इस तरह से हल्के हाथों से आपको पहले बनाना है, गाढ़ी पेंसिल नहीं लगाना है, प्रेस नहीं करना है ज़्यादा, पहले हल्के हल्के हाथों से इस तरह से बना लेंगे और इसके बाद में उसको गाढ़ा करेंगे, प्रेस करके बनाएंगे इस तरह से। ये आकृति बनाना है परागकोष की अनुप्रस्थ काट का, इस तरह से होता है। परागकोष को अंग्रेजी में anther कहा जाता है, t.s section of anther. इस तरह से कोशिकाएं बनाएंगे, थोड़ा सा लंबी, जैसे आयत होता है बिल्कुल वैसे ही थोड़ा सा लंबी कोशिकाएं चारों तरफ यहाँ से यहाँ तक बना देंगे। और इसके बाद दूसरी लेयर होगी एंडोथीसियम की। तो एक खटभुजाकार बनाना है आपको इस तरह से। तो क्या करेंगे, दो लाइनें खींचकर ऊपर से दोनों को जोड़ेंगे लंबाई में थोड़ा सा, ये बन जाएगी। फिर इसके बाद चार गोले टाइप यहाँ पर बनाना है चारों कोनों पर। तो पहले मैंने हल्के हाथों से बना लिया है और इसके बाद फिर उसको गाढ़ा कर देंगे हल्के हाथों से बनाने के बाद में इस तरह से चारों गोलों को। देखिए आज हमने पेंसिल का प्रयोग किया है इसलिए थोड़ा सा चित्र हल्का दिख रहा है। आप लोग हाई रेजोल्यूशन लगा लें अपने यूट्यूब सेटिंग से और फुल स्क्रीन पर वीडियो को देखें तो आपको साफ दिखाई देगा। अब यहाँ से मध्य परतें बनाएंगे। मध्य परतों की दो या तीन लेयर होती हैं, तो इसमें हम दो लेयर बनाएंगे। थोड़ा सा लंबाई में होती हैं, खटभुजाकार ही होती है कह लीजिए एक तरह से। एक परत ये हो गई है, एक परत इसके बाहर थोड़ा सा दिखा दे, जगह कम बची हुई है।
आप लोग वीडियो को फुल स्क्रीन पर करके देखिए ताकि साफ दिखाई दे।
और इसके बाद में अंदर ये जो लेयर हम बना रहे हैं इसे टेपिटम की लेयर कहते हैं। ये टेपिटम होती है। टेपिटम क्या करता है कि बढ़ते हुए पराग कणों को पोषण देने का कार्य करता है। तो ये टेपिटम की लेयर हो जाएगी, उसके अंदर केंद्रक भी बना दिया है। अब अंदर जो हम बना रहे हैं, ये जो कोशिकाएं बना रहे हैं लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं होती हैं, माइक्रोस्पोर मदर सेल। बिल्कुल ऐसे ही दूसरे वाले में भी बनाएंगे। पहले मध्य परतें यानी मिडिल लेयर को बनाएंगे। ये दो या तीन लाइनों में होती हैं, तो एक ये हो गई, दूसरी वाली फिर से यहाँ बना देंगे इस तरह से, ये दूसरी लेयर हो जाएगी। और इसके बाद में टेपिटम फिर बनाना है, तो टेपिटम की इस तरह से बना देंगे, थोड़ा सा बढ़िया से जल्दी भी हो जाएगा। और इन सब के अंदर केंद्रक भी रखना है इस तरह से।
वीडियो को फुल स्क्रीन में करके ज़रूर देखिएगा, तभी साफ आपको दिखाई देगा।
और फिर टेपिटम के बाद लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं।
इसके बाद में पूरे ऊतक को अंदर भर देना है, इस तरह से बढ़ा बढ़ा के जितना भी पूरा ये ऊतक है सब भर देंगे। देखिए इस तरह से। ये फिर बीच वाला जो योजी होता है, कनेक्टिव स्ट्रैंड होता है, इसको बना देंगे योजी को। चारों कोनों पर चारों परागपुटों को मैंने बना दिया है और इसके बाद बीच में योजी बना दिया है और ये फिर ऊतक भरना है बीच में, ये ऊतक हमने भर दिया। और इसकी कोशिकाएं बिल्कुल जैसी कोशिकाएं होती हैं वैसे ही आपको भरना होगा।
यदि आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।
यहाँ पर मैंने पेंसिल का प्रयोग किया है इसलिए थोड़ा सा हल्का चित्र दिख रहा है। अब नामांकन करने पर सबसे जो बाहर वाली लेयर है इसे बाह्य त्वचा या एपिडर्मिस कहा जाता है, वो मैंने बाह्य त्वचा या एपिडर्मिस लिख दिया है। फिर इसके बाद वाली एंडोथीसियम थी तो मैंने एंडोथीसियम लिख दिया है। दूसरी वाली लेयर जो थोड़ा सा बड़ी बड़ी कोशिकाएं थी। और इसके बाद में ये जो मिडिल लेयर थी, मध्य परतें थी, इनको लिख देंगे मध्य परतें, मिडिल लेयर अंग्रेजी में मिडिल लेयर, एल ए भूल गए थे, ये ऊपर लिख दिया है। फिर कंडक्टिन स्ट्रैंड हो जाएगा, ये नहीं कि वही जो योजी होता है। और ये जो खांच बनी हुई है इसे स्टोमियम कहा जाता है, यहीं से फटता है ये। और इसके बाद में ये जो अंदर मिडिल लेयर के बाद में होती हैं लंबी लंबी थोड़ा कोशिकाएं, केंद्रक बनाया था मैंने, इन्हें टेपिटम कहा जाता है। और फिर बिल्कुल अंदर ये लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं हो जाएंगी, जिनसे लघु बीजाणुओं का निर्माण होता है। लघु बीजाणु मातृ कोशिकाएं, माइक्रोस्पोर मदर सेल्स। इस तरह से परागकोष की अनुप्रस्थ काट हो जाएगी। आशा है आपको पसंद आया होगा। लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।